बिजेपी में लोकसभा तुनाओं में हार की समिक्षा कब ब्लेम गेम जादा हुआ है मतलब साफ है कि देश के सबसे बड़े सुबे में बिजेपी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है सियासी गलियारों में अटकलों का बाजार भी गर्म है इस बीच सीम योगी की बैठक से ओम प्रकाश राजभर नदारद रहे लेकिन केशब प्रसाद मौरेश से मुलाकात कर नई सियासी चर्चा को जन्म दे दिया है 2024 लोकसभा चुनाओं परिनामों को लेकर सीम मंडलवार जनप्रतिनिदियों के साथ समिक्षा कर रहे है इसी कड़ी में सीम ने आजमगर मंडल की बैठक बुलाई थी लेकिन उस बैठक में राजभर नहीं पहुचे दरसल सीम योगी ने आजमगर में मंडलीय समिक्षा के लिए बैठक बुलाई थी बैठक में सुभास पाध्यक्ष पंचायती राज्य मंत्री ओम प्रकाश राजभर शामिल नहीं हुए इस बीच राजधानी में उप मुख्य मंत्री केशव प्रसाद मौरे और ओपी राजभर की मुलाकात हुई केशव प्रसाद मौरिस से ओपी राजभर का मिलना सियासी गलियारों में नई चर्चा को जन्म दे गया केशव के आवाज पर हुई इस मुलकात में दोनों नेताओं के मीच करीब आदे घंटे तक बात चीथ हुई हाला कि उनकी केशव से किस मुद्दे पर बात हुई ये अभी तक किसी से शेयर नहीं किया गया है राजभर की केशव से मुलाकात को भाजपा के भीतर चल रही खीचातान के तहत हो रही लामबंदी से जोड़ कर देखा जा रहा है जेमडी नियूस के लिए सोशल मीडिया शुएता करवाल की रिपोर्ट